हेलो फ्रेंड, तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं HLB scale के बारे में और इसके साथ बात करेंगे हम Solubilisation के बारे में, Detergency के बारे में और जो हमारी लास्ट टॉपिक इस यूनिट के है Adsorption at solid interface के बारे में। जो हमारा Solubilisation और Detergency है ये हमारे टू मार्क्स में हर साल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में पूछे गए हैं, तो इसको ज़रूर से आप एग्जाम में करके जाइएगा और मैं प्रैक्टिकली इन सभी को करके आपको दिखाऊंगा। और जो हमारे HLB scale होते हैं हमारे सेवन मार्क्स में भी आते हैं। तो हमारा जो HLB scale होता है इसका फुल फॉर्म होता है Hydrophilic lipophilic balance. तो हमारे एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था विलियम सी ग्रिफिन, इन्होंने 1949 में इसका डिस्कवर किया था। इन्होंने जो HLB discover की थी, HLB यह बताता है कि जो सर्फेक्टेंट है उसका नेचर कहता कैसा है, मतलब कि हमारा जो सर्फेक्टेंट है वह हमारा हाइड्रोफिलिक नेचर का है या लिपोफिलिक नेचर का है, ठीक है। तो हमारी जो HLB scale होती है इसमें टोटल वन से ट्वेंटी तक के वैल्यू दिए रहते हैं। इस तरीके से इसमें वन से ट्वेंटी तक के वैल्यू दिए रहते हैं, या बोल सकते हैं जीरो से लेकर ट्वेंटी तक के वैल्यू दिए रहते हैं, जो हमारा बताता है कि हमारा जो सर्फेक्टेंट है या हमारा हाइड्रोफिलिक है या लिपोफिलिक, ठीक है। आपको यहाँ पे ध्यान देना है, अगर हमारी जो वैल्यू है वह हमारे वन से लेकर टेन तक रहती है तो वो बताता है कि हमारा जो सर्फेक्टेंट है वह हमारा लिपोफिलिक है। लिपोफिलिक का मतलब कि जो लिपिड में सॉल्युबल हो, बोल सकते हो ऑयल में सॉल्युबल हो, उसको हम बोलते हैं लिपोफिलिक बोलते हैं। और जो हमारा इसमें टेन से लेकर ट्वेंटी तक के वैल्यू दिए रहते हैं, ये हमें बताता है हमारा जो सर्फेक्टेंट है वह हमारे हाइड्रोफिलिक नेचर के हैं, मतलब कि हाइड्रोफिलिक का मतलब है कि वह वाटर में सॉल्युबल है, ठीक है। वही चीज़ें आपको यहाँ पे बना के लिखनी है। तो इसमें हमारे टोटल दिए रहते हैं जीरो से ट्वेंटी तक के वैल्यू दिए रहते हैं। जो हमारा जीरो से लेके हमारे जो टेन तक के वैल्यू है, यह बताते हैं कि जो हमारे सर्फेक्टेंट है वह हमारे लिपोफिलिक नेचर के हैं। और जो हमारा टेन से लेके ट्वेंटी तक के वैल्यू दिए रहते हैं हमारे बताते हैं हमारे जो सर्फेक्टेंट है ये हमारे हाइड्रोफिलिक नेचर के रहते हैं, ठीक है। यही चीज़ें यहाँ पे नीचे मैंने यहाँ पे लिख दी है, यहाँ से आप देख के लिख सकते हैं, ठीक है। जो हमारे जीरो से लेकर टेन तक वैल्यू इंडिकेट करते हैं जो हमारा सर्फेक्टेंट है वह ऑयल सॉल्युबल है, मतलब कि लिपोफिलिक है। वही चीज़ें जो मैंने बताई वही लिखा गया है। और HLB वैल्यू में HLB जो स्केल होती है इसमें जो वैल्यू लिखी रहती है टेन से लेकर ट्वेंटी तक, यह इंडिकेट करता है हमारा जो सर्फेक्टेंट है यह हमारा वाटर में सॉल्युबल है, मतलब कि हाइड्रोफिलिक है, ठीक है। HLB scale में आप देखेंगे अगर आप नीचे की तरफ आएंगे यह बताता है लिपोफिलासिटी के बारे में, और अगर ऊपर की तरफ जाते हैं यह हाइड्रोफिलासिटी के बारे में बताता है। तो इसमें आपको ध्यान देनी है जो HLB scale होती है इसमें इसका फॉर्मूला आप इस तरीके से याद कर सकते हैं, जो HLB scale is equal to होता है हाइड्रोफिलिक अपान लिपोफिलिक, मतलब कि जितना आप वैल्यू को बढ़ाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ, जितना आप वैल्यू को बढ़ाएंगे HLB में वैल्यू को बढ़ाएंगे वह क्या बताएगा कि हमारा जो सर्फेक्टेंट है वह हमारा हाइड्रोफिलिक है। जितना आप कम करेंगे वैल्यू को, ठीक है, वह हमारा बताएगा कि हमारा जो सर्फेक्टेंट है वह लिपोफिलिक है। तो अगर नीचे की तरफ आएंगे तो यह बताता है लिपोफिलासिटी के बारे में, अगर ऊपर की तरफ जाते हैं वह हाइड्रोफिलासिटी के बारे में बताता है। तो यहाँ पे जो चीज़ें मैंने लिखी है यहाँ पे इसको मैं थोड़ा एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो यहाँ पे अगर जो वैल्यू है हमारी यह रहती है वन से लेकर थ्री तक जो वैल्यू हमारी है वन से थ्री या जीरो से थ्री तक रहती है, वह बताता है एंटी फॉर्मिंग एजेंट के बारे में, मतलब कि जो फॉर्म का फॉर्मेशन को रोकते हैं उसको बोलते हैं एंटी फॉर्मिंग एजेंट बोलते हैं। तो आपको लाइन बाय लाइन इसको बना के लिख लेना है, नहीं तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक, वहाँ से आप लिख लीजिएगा, ठीक है। अभी आपको दिखा देते हैं। आगे बात करते हैं, अगर जो हमारी वैल्यू है यह थ्री से एट रहती है, मतलब थ्री से लेके एट तक वैल्यू रहती है, वह बताता है कि हमारे जो वाटर इन ऑयल इमल्सीफायर के बारे में बताते हैं। अगर हमारी जो वैल्यू है वह सेवन से नाइन, सेवन से लेके नाइन तक रहती है, वह बताते हैं वेटिंग एजेंट के बारे में और स्प्रेडिंग एजेंट के बारे में बताते हैं। और अगर हमारी जो वैल्यू है वह हमारे एट से लेकर सिक्सटीन तक रहती है, एट से लेके सिक्सटीन तक रहती है, वह बताते हैं ऑयल इन वाटर इमल्सीफायर के बारे में बताते हैं। और अगर वैल्यू हमारी तेरह से लेके सोलह तक रहती है तो वह हमारे डिटर्जेंट के बारे में बताते हैं। अगर और हमारा जो वैल्यू है सोलह से लेके बीस तक रहते हैं, सोलह से बीस तक वैल्यू रहते हैं, वह सॉल्युबलाइजर के बारे में बताने का काम करते हैं। तो ये चीज़ें आप यहाँ पे बना के लिख लीजिएगा, इस तरीके से मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ, तो आप अपने नोट्स में इस तरीके से वहाँ पे बना सकते हैं, ठीक है। वही चीज़ें लिखी गई हैं, जो चीज़ें लिखी गई हैं एक बार मैं, मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आपको ये पॉइंट वाइज बना के लिखना अगर सेवन मार्क्स में आ जाते हैं। तो इस तरीके से आप अपने एग्जाम में पॉइंट वाइज पॉइंट लिख सकते हैं कि अगर हमारी जो वैल्यू है वह हमारे टेन से कम रहती है, मतलब लिपिड सॉल्युबल है, अगर ज़्यादा रहती है टेन से तो मैंने बताया कि वह वाटर सॉल्युबल रहेगा। एक से तीन तक की जो वैल्यू है एंटी फॉर्मिंग एजेंट के बारे में बताएंगे, थ्री टू एट जो है water water in oil emulsifier agent के बारे में बताएंगे, फिर सेवन से नाइन रहेगा तो वेटिंग एजेंट, वेटिंग या सेपरेटिंग, मैं यहाँ पे लिखा हूँ थ्री सेवन नाइन सही है, ठीक है। यहाँ पे अगर थर्टीन से सिक्सटीन तक रहता है, ठीक है, वह डिटर्जेंट के बारे में, तो आपको ए वाली पॉइंट जो है यहाँ पे लिख लेनी, मैं यहाँ पे लिख दिया था, ए वाली पॉइंट आपको यहाँ पे लिख लेनी है, ठीक है। और जो हमारा सोलह से बीस तक के जो वैल्यू है वह हमारे सॉल्युबलाइजिंग एजेंट के बारे में बताने का काम। तो यहाँ पे कई सारी चीज़ें लिखी गई, जैसे anti foaming agent, water in oil emulsifier, wetting agent, water in oil emulsifier, ठीक, oil in water emulsifier, detergent, solubilizer. अब इसमें जो वैल्यू लिखी गई कैसे इनको याद रखेंगे, याद करने का कोई तरीका, ठीक है। तो आपको एक शानदार ट्रिक बताऊंगा, उस ट्रिक से आप चुटकियों में इसको याद कर सकते हो। HLB scale पूरी याद आपको हो जाएगी, मैं गारंटी के साथ आपको बताता हूँ, ठीक है। अगर आपको ट्रिक अच्छी लगेगी प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर से कर दीजिएगा। तो ट्रिक आपके सामने है, ठीक है। A W wet O D S, A W wet O D S, आपको ट्रिक यही याद रखनी है। ए फॉर हो गया anti foaming agent, W for हो गया water in oil emulsor emulsifier, wet से हो गया वेटिंग एजेंट, ओ से हो गया oil in water emulsifier, D for हो गया डिटर्जेंट, एस फॉर हो गया हमारा सॉल्युबलाइजर। तो आपको दो बार इसको रिपीट करना है, A W wet O D S, ठीक है। अब आपको नंबरिंग कैसे याद रखना है, ये जो नंबरिंग दिया गया है तो आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड का नंबर याद कर सकते हैं, तो ये भी आप याद कर लेंगे। तो आपको याद रखना है तेरह तेरह अड़तीस उन्यासी, तेरह अड़तीस उन्यासी, आठ सौ सोलह, तेरह सोलह, तेरह सोलह सोलह बीस, आपको ऐसे याद रखना, तेरह अड़तीस उन्यासी आठ सौ सोलह तेरह सोलह सोलह बीस, आपको यही मोबाइल नंबर आपको याद रखना अगर एग्जाम में पास होना है तो, ठीक है। तो अगर हमारी जो वैल्यू है वन से लेके रहेगी थ्री तक, वह हमारा एंटी फॉर्मिंग एजेंट के बारे में बताएगा। अगर जो हमारी वैल्यू है थ्री से लेके एट तक रहेगी, वह हमारा W water in oil emulsifier के बारे में बताएगा। अगर हमारी जो वैल्यू है सेवन से लेके नाइन तक रहेगा, वह हमारा वेटिंग एजेंट के बारे में बताता है। अगर जो हमारी वैल्यू है एट से लेके सिक्सटीन तक रहती है, वह हमारा water oil in water emulsifier के बारे में बताता है। अगर हमारी वैल्यू है तेरह से सोलह तक रहती है, वह डिटर्जेंट के बारे में बताता है। अगर हमारी जो वैल्यू है सोलह से लेके बीस तक रहती है, वह हमारे सॉल्युबलाइजर एजेंट के बारे में बताता है। तो इस ट्रिक से आप आसानी से याद रख सकते हैं पूरे HLB scale को। अब आगे अगली हमारी जो टॉपिक है Solubilisation क्या होती है, आइए पहले इसका प्रैक्टिकल करते हैं तब आपको बताते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास जो है यहाँ पे वाटर है, वाटर में मैंने देख ली ऑयल डाल लिया है, ठीक है। इस पे क्या है कि जो हमारा वाटर है ऑयल के ऊपर है, ठीक है, सॉरी जो वाटर है वाटर के ऊपर ऑयल है, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना है, सॉल्युबलाइज करना है। सॉल्युबलाइज करने के लिए आपको मैंने पहले वाले वीडियो में बताया था सरफेस एक्टिव एजेंट के बारे में, अगर आपने देखा तो आपको ज़रूर से पता होगा। तो इसके अंदर क्या करते हैं, हम थोड़ा सर्फेक्टेंट ऐड करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ऐड करते हैं, जब तक ऐड कर रहे हैं तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर से कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे सर्फेक्टेंट देख लीजिए मैंने ऐड कर दिया है। तो सर्फेक्टेंट क्या करता है, इसके जो सरफेस टेंशन है और इंटरफेशियल टेंशन है इसको रिड्यूस करता है, जिसके वजह से हमारा जो हमारा जो वाटर है, वाटर के अंदर हमारा जो ऑयल है यह मिक्स हो जाता है। तो हमने यहाँ पे डाल दिया डिटर्जेंट। अब क्या कर रहे हैं, इसको हम देखिए मिक्स करते जा रहे हैं। अभी देखिए कुछ टाइम बाद इसमें सॉल्युबलाइज हो जाएगा, इसके अंदर मिल जाएगा। देखिए मिलना स्टार्ट हो गया है। तो अब देखिए यहाँ पे कम्प्लीटली जो हमारा जो वाटर वाटर है, वाटर के अंदर हमारा जो ऑयल है ये हमारा पूरी तरीके से मिल गया है। तो इसी कॉन्सेप्ट को बोलते हैं Solubilisation बोलते हैं, ठीक है। तो I hope आपको ये प्रैक्टिकल समझ में आया होगा और आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। आपने अभी तो देख लिया Solubilisation की प्रोसेस कैसे होती है। अब आइए जो नोट्स में लिखा गया है उसको करके देखते हैं, ठीक है। तो Solubilisation एक ऐसी प्रोसेस होती है जो सॉल्युबिलिटी को इंक्रीज कर देती है, ठीक है। जो मान लीजिए कि जो हमारा यहाँ पे यहाँ पे हमारा ऑयल था, ये हमारा ऑयल था, ये हमारा वाटर था, वाटर के अंदर हमने ऑयल को डाला, ठीक है। तो हमारा जो वाटर है यह ऑयल में वेरी वेरी लेस सॉल्युबल है, मतलब कि यह सॉल्युबल होगा ही नहीं इसमें, ठीक है। जैसे ही हमने क्या इसमें ऐड किया, सर्फेक्टेंट ऐड किया, सर्फेक्टेंट क्या करता है, इसकी सॉल्युबिलिटी को बढ़ा दिया, तो ये दोनों आपस में क्या हो गया, मिक्स हो गए। उसी प्रोसेस को बोलते हैं Solubilisation बोलते हैं। तो डिफिनेशन लिखी गई, solubilisation is a process of increasing the solubility of very soluble substance by यूजिंग डिफरेंट सर्फेक्टेंट। हमने सर्फेक्टेंट जैसे इसमें डाला वह क्या कर दिया कि जो वेरी सॉल्युबल हमारे ऑयल थे वाटर में वह क्या हो गए, सॉल्युबल हो गए, उसी को बोलते हैं Solubilisation. वही किया गया यहाँ पे, हमने देख लीजिए वाटर लिया है, वाटर के हमने अंदर डाला ऑयल, तो ये क्या गया ऊपर ऐसे ऊपर दिखने लगेंगे हमारे ऑयल, ठीक है। तो यह लेस सॉल्युबल है, मतलब कि जो वाटर वाटर है, वाटर के अंदर जो हमारा ऑयल है यह लेस सॉल्युबल है। जैसे इसमें हम क्या करते हैं, थोड़ा सर्फेक्टेंट ऐड करते हैं, ऐड किया हमने तो क्या हो गया कि ऐड कर दिए तो हमारे जो वाटर है वह और जो ऑयल है यह कंप्लीट सॉल्युबल हो गए एक दूसरे में, तो इसी को बोलते हैं हम Solubilisation बोलते हैं। I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। आगे बात करते हैं Detergency के बारे में, ठीक है। Detergency क्या होता है, आपने डिटर्जेंट मतलब कि डिटर्जेंट को आप सर्फेक्टेंट भी बोल सकते हो। डिटर्जेंट आपने देखा होगा, कपड़ा आप धुलने जाते हैं तो आप किसका यूज करते हैं, डिटर्जेंट का। अब आप कपड़ा क्यों धो रहे हैं, क्योंकि आपके कपड़े में जो है अनवांटेड पार्टिकल्स घुस गए हैं, मतलब कि डस्ट घुस गई है, इसलिए आप उसका यूज़ कर रहे हैं। तो हम क्या करते हैं, Detergency की डिफिनेशन ऐसे बता सकते हैं, ऐसे सब्सटेंस जो क्या करते हैं डस्ट पार्टिकल को रिमूव करते हैं उसको हम बोलते हैं Detergency बोलते हैं, ठीक है। A process of removing dust particle from the any substance by using detergent is called Detergency. तो हमारे जो डिटर्जेंट होते हैं सर्फेक्टेंट, उनके अंदर एक ऐसी प्रॉपर्टीज होती है जो क्या करते हैं डस्ट पार्टिकल को रिमूव करने की क्षमता रखते हैं, उनको बोलते हैं हम Detergency, उस प्रोसेस को बोलते हैं। तो मैंने एग्जांपल लिख दिया है कि डस्ट पार्टिकल को रिमूव करने के लिए हमारे जो क्लॉथ होते हैं इनसे रिमूव करने के लिए हम क्या करते हैं, डिटर्जेंट का यूज करते हैं। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं, इस फिनोमिना को बोलते हैं Detergency बोलते हैं। हमारी जो लास्ट टॉपिक है Adsorption at solid interface, तो इसका पहले प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो आइए, हमारे पास एक सॉलिड यहाँ पे है, ठीक है, एक हमारे पास सॉलिड है। अब इस सॉलिड के ऊपर कोई अदर मटेरियल हम इसके ऊपर डालते हैं। जैसे इस ऊपर के, इसके ऊपर हमने मान लीजिए चोकर डाल दिया, तो इस, इस सॉलिड के ऊपर ये हमारा क्या हो गया, एडजॉर्ब हो गया, ठीक है, मतलब कि इसके अंदर नहीं जा रहा, इसके सरफेस पे डिपॉजिट हो गया, इसको बोलते हैं हम एडजॉर्प्शन बोलते हैं। तो आइए आपको थोड़ा और समझा देते हैं। मान लीजिए कि ये हमारे पास था, इसके ऊपर हमने यहाँ पे लिक्विड के ऐसे ड्रॉप डाल दी, ठीक है, तो इसके सरफेस पे देख लीजिए ये ड्रॉप है, ठीक है, इसके ऊपर डिपॉजिट है, ना कि इस ये एब्जॉर्ब हुई इसके अंदर, तो इसके सरफेस पे, तो इसको बोलते हैं हम एडजॉर्प्शन बोलते हैं। तो यही कॉन्सेप्ट हमारा Adsorption at solid interface, मतलब कि when substance deposit on the surface of solid, जब कोई भी सब्सटेंस किसी सॉलिड के सरफेस पे डिपॉजिट होती है उसको हम बोलते हैं Adsorption at solid interface, ठीक है। आपको यहाँ पे समझना है कि जो हमारा इसके ऊपर जो भी चीज़ें थी, मान लीजिए कि ये चोकर हमारा इसके ऊपर, इस सॉलिड के ऊपर हमने ये चोकर को ऐसे डाला, तो इसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं एब्जॉर्बेट बोलते हैं, ठीक है। इसको क्या बोलेंगे, इस चोकर को हम एब्जॉर्बेट बोलेंगे। और जो जिसके मतलब कि ये चोकर जिसके ऊपर है उसको हम बोलते हैं एब्जॉर्बेंट बोलते हैं। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे देख लीजिए, ये हमारा जो सॉलिड है, सॉलिड को हमने क्या बोला, एब्जॉर्बेट बोला। तो मैंने बताया कि ये हमारा जो था इसको हमने बोला एब्जॉर्बेट बोला, इसके ऊपर जो था, ठीक है, सॉरी इसको बोलेंगे एब्जॉर्बेंट बोलेंगे, इसके ऊपर जो था, ठीक है, इसके ऊपर मैंने क्या रखा था, चोकर रखा था, उसको हम क्या बोलेंगे, एडजॉर्बेट बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। आगे बात करते हैं जो हमारे एडजॉर्बेट होते हैं और जो हमारे एडजॉर्बेंट होते हैं, ये एक दूसरे से, यहाँ पे एक दूसरे से किसी ना किसी फोर्स से अट्रैक्ट रहते हैं, तो वही हमें जानना है। तो इसी के बेसिस पे क्या किया गया है, इनको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है कि मतलब कौन से फोर्स के थ्रू यह दोनों आपस में अटैच रहते हैं। तो इसके बेसिस पे हमारे इसके दो टाइप होते हैं। पहला हमारा फिजिकल Adsorption होता है, इसका दूसरा नाम भी मैंने लिख दिया है, और दूसरा होता है केमिकल Adsorption होता है। जो हमारा फिजिकल Adsorption होता है, इसमें जो होता है कि जो एडजॉर्बेंट होते हैं यह एब्जॉर्बेट पे एक वीक बॉन्ड के थ्रू क्या होते हैं, उसके ऊपर डिपॉजिट रहते हैं। जैसे वीक बॉन्ड हमारा हो गया वांडर वाल्स फोर्स हो गया, हमारे वांडर वाल्स फोर्स या बोल सकते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड, ये क्या होते हैं, बहुत ही बहुत ही वीक बॉन्ड होते हैं। तो यहाँ पे अगर हम मान लीजिए कि ये हमारा सॉलिड था, सॉलिड के ऊपर हमने इस चोकर को रखा, तो ये क्या हो गया, एक वीक वांडर वाल फोर्स के थ्रू ये इसके ऊपर डिपॉजिट है। जैसे ही क्या करेंगे हम, जैसे इसको चाहे जब क्या करें, इसको ऐसे हटा सकते हैं ईजिली, इसको क्या कर सकते हैं हम, ईजिली हम सेपरेट कर सकते हैं। इस मटेरियल से हम चोकर वालों को क्या कर दिए, ईजिली सेपरेट कर दिए। तो वही चीज़ें यहाँ पे लिखी गई है, when adsorbate and absorb absorbent and absorbate is attach to each other with some weak bond like van der Waals force is called physical adsorption. तो ये जो होते हैं इजीली एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं, मैंने करके दिखा दिया। अब आगे बात करते हैं केमिकल एडजॉर्ब एडजॉर्बेशन, ठीक है। जो हमारे केमिकल एडजॉर्बेशन होते हैं, इसमें क्या आपको याद रखना है कि इसमें जो एडजॉर्बेंट होते हैं और जो एडजॉर्बेट होते हैं, मैंने बताया आगे क्या होता है, ठीक है। ये दोनों आपस में एक स्ट्रांग बॉन्ड के थ्रू जुड़े होते हैं। एक स्ट्रांग बॉन्ड जैसे हमारा हुआ कोवैलेंट बॉन्ड और आयनिक बॉन्ड, एक दूसरे से आयनिक बॉन्ड और कोवैलेंट बॉन्ड के थ्रू जुड़े होते हैं और इसको ईजिली सेपरेट नहीं किया जा सकता। मान लीजिए कि ये हमारे पास जो हमारे सॉलिड था और इसके ऊपर जो मैंने रखा था, इसको मान लीजिए इसमें फेविक्विक लगा के मैंने यहाँ पे इसको ऊपर रख दिया, तो इसके ऊपर डिपॉजिट हो जाएंगे। इसको हटाने के लिए बहुत हमें फोर्स की ज़रूरत पड़ेगी, मतलब ईजिली ये क्या होंगे, एक दूसरे से सेपरेट नहीं होंगे। उसी को बोलते हैं केमिकल Adsorption बोलते हैं। तो आज हमारी जो यूनिट है ये कंप्लीट हो गई। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइएगा, और अगर आपको इसकी नोट चाहिए तो आप WhatsApp group से ज्वाइन हो सकते हैं या Telegram group से ज्वाइन हो सकते हैं, वहीं पे आपको इसको नोट्स मिल जाएगी। Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।